Neutral wire अगर टूट जाए तो क्या होगा? अब कुछ लोगों को इसका जवाब काफ़ी सिंपल लगेगा, बस जो हमारे सभी उपकरण हैं वो काम करना बंद कर देंगे। लेकिन अगर ये इतना सिंपल होता तो आज मैं इस पे वीडियो ना बना रहा होता। असल में Neutral Wire का टूटना एक बहुत ज़्यादा खतरनाक कंडीशन हो सकता है। अब वो कैसे, यही हम आज की इस वीडियो में समझेंगे। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करो, क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मेरी सारी मेहनत बेकार है। इसलिए अभी कर लो, साथ में घंटी दबा के जो और वाला ऑप्शन होता है उस पर भी क्लिक कर देना, इसी टाइप के वीडियोस आगे भी देखते रहने के लिए। अब न्यूट्रल भी दो तरीके से टूट सकता है। हमें मालूम है कि हम इस्तेमाल करते हैं थ्री फेज सिस्टम का, जिसमें से कि हम हर एक फेज को अलग-अलग घर में देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इस वाले घर में गया है रेड फेज, इस वाले में गया है येलो वाला फेज और इस वाले में ब्लू वाला फेज। लेकिन जो न्यूट्रल होता है वो हर घर के लिए कॉमन होता है। मतलब यहाँ से एक ही न्यूट्रल उठेगा और वही न्यूट्रल सब में जाएगा। मतलब इस वाले में भी जा रहा है, इसमें भी जा रहा है और इसमें भी जा रहा है। मतलब यहाँ पे तीन अलग-अलग घरों में अलग-अलग फेज जा रहे हैं, लेकिन सबके लिए जो न्यूट्रल है वो कॉमन है। अब यहाँ पे अगर किसी एक फेज के लिए न्यूट्रल टूट जाए, मतलब मान लो इसमें गया रेड फेज और न्यूट्रल, तो अगर न्यूट्रल यहाँ से टूट जाए, मतलब बाकी फेज का जो न्यूट्रल है वो चल रहा है, इसमें भी सप्लाई जा रही है और इसमें भी जा रही है, और इस वाले फेज का जो न्यूट्रल है वो टूट गया, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बस इस घर में जो भी उपकरण है वो सभी काम करना बंद कर देंगे, बाकी किसी भी फेज में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, ना ही किसी को यहाँ पे कोई नुकसान होगा। लेकिन अगर यहाँ पे दो या फिर तीनों ही फेज के न्यूट्रल एक साथ टूट जाए तो क्या होगा? मतलब हम मान लेते हैं कि न्यूट्रल यहाँ से ना टूट के सीधा यहीं से टूट गया है, मतलब जो मेन न्यूट्रल है वो यहीं से उसकी सप्लाई जो है डिस्कनेक्ट हो चुकी है। और फिलहाल हम मान लेते हैं कि इस वाले फेज का जो न्यूट्रल है वो लगा हुआ है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो रेड वाले फेज का और येलो वाले फेज का, इन दोनों का जो न्यूट्रल है वो एक साथ टूट चुका है, यानी कि मेन न्यूट्रल से ही अलग हो चुका है। हालांकि जो तीसरा फेज है उसका न्यूट्रल अभी भी यहाँ पे कनेक्टेड है, मतलब जो वायर है वो यहाँ से टूटा है। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखने वाली है, इन दोनों का जो न्यूट्रल है वो सिर्फ ट्रांसफार्मर से टूटा है, लेकिन इन दोनों के जो न्यूट्रल है वे अब भी एक साथ कनेक्टेड है। मतलब इस वाले घर का न्यूट्रल इस वाले घर से अभी भी कनेक्टेड है, वो सिर्फ यहाँ से मेन न्यूट्रल से टूट चुका है। अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से समझो, ये जो दोनों घर हैं ये दोनों यहाँ पे सीरीज में कनेक्ट हो चुके हैं इस न्यूट्रल के टूटने की वजह से, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ से न्यूट्रल टूट चुका है और यहाँ से फेज इसमें जा रहा है और फिर यहाँ से इसके थ्रू यहाँ से इससे सीरीज में कनेक्टेड है और फिर वापस दूसरे वाले फेज में जा रहा है। मतलब अगर हम यहाँ पे इसको गायब कर दें यहाँ से और इसको डायरेक्टली यहाँ से ऐसे जोड़ दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो इन दोनों घरों के न्यूट्रल एक साथ कनेक्टेड हैं, जिसकी वजह से सीरीज में कनेक्ट हो चुके हैं। मतलब करंट यहाँ से निकलेगा, फिर इसके न्यूट्रल के थ्रू यहाँ पे जाएगा और फिर दूसरे फेज में चला जाएगा। और फिलहाल इन दोनों घरों में लाइन टू लाइन वोल्टेज जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जा रहा है येलो फेज और यहाँ पे जा रहा है रेड फेज, जो कि होता है लगभग 400 वोल्ट के आसपास। यहाँ से यहाँ तक का जो वोल्टेज होता है लाइन टू लाइन वोल्टेज वो है 400 वोल्ट के आसपास, क्योंकि यहाँ पे न्यूट्रल जो है वो तो पहले ही टूट चुका है, इसका मतलब यहाँ पे होगा 400 वोल्ट अप्लाई। अब क्योंकि ये दोनों घर सीरीज में कनेक्टेड हैं और सीरीज में क्या होता है, जो करंट है वो सेम रहता है, मतलब जितना करंट यहाँ पे जा रहा है उतना ही इसमें से जा रहा है और उतना ही इसमें से जा रहा है और यहाँ पे उतना ही करंट वापस आ रहा है।
मतलब यहाँ पे जो करंट है वो दोनों घरों में से सेम ही पास हो रहा है, लेकिन जो वोल्टेज है वो सीरीज में चेंज हो जाता है। तो सीरीज कनेक्शन में इन दोनों घरों के अक्रॉस अलग अलग वोल्टेज आएगा, मतलब इसमें कुछ और वोल्टेज आएगा और इसमें कुछ और वोल्टेज आएगा, और वो वोल्टेज डिपेंड करेगा कि हमने इन दोनों पे कितना लोड लगाया है। अब इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि हमने ये समझा था कि अगर हम 60 वोल्ट के और 100 वोल्ट के बल्ब को सीरीज में जोड़ें तो उनमें से कौन सा तेज जलेगा। तो वहाँ पे रिजल्ट ये निकला था कि जिस भी बल्ब का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसके अक्रॉस ज़्यादा वोल्टेज ड्रॉप होगा और वो ज़्यादा तेज जलेगा। तो यहाँ पे 60 वोल्ट का रेजिस्टेंस ज़्यादा है, इसी वजह से इसके अक्रॉस ज़्यादा वोल्टेज ड्रॉप होगा। आपको उस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि अगर हम दो रेजिस्टेंस को सीरीज में जोड़ें, क्योंकि बल्ब क्या है, रेजिस्टेंस ही तो है, तो जिस भी रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी उसके अक्रॉस हमें ज़्यादा वोल्टेज दिखेगा। तो यहाँ पे भी सेम यही चीज़ होगी, जिस भी घर का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसके अक्रॉस ज़्यादा वोल्टेज ड्रॉप होगा। अब घर का रेजिस्टेंस ज़्यादा होने का क्या मतलब है? मतलब जिस भी घर में इस वक्त कम लोड चल रहा होगा उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं इसमें चल रहा है इस वक्त 500 वोट का लोड और इसमें चल रहा है 100 वाट का। तो यहाँ पे इस वाले घर का जो फिलहाल रेजिस्टेंस होगा वो ज़्यादा होगा। वो समझो कैसे, हम जितने भी उपकरण अपने घरों में लगाते हैं वे सब हम पैरेलल में जोड़ते हैं। मतलब जो पंखा हो गया या फिर ट्यूबलाइट हो गई या फिर फ्रिज हो गया, जो भी है उन सबको हम जोड़ते हैं पैरेलल में। यहाँ पे दिया जाएगा 220 वोल्ट। और जो लोड होता है वो क्या होता है, वो असल में एक रजिस्टर होता है, मतलब उसकी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होती है। और क्योंकि हम उन्हें पैरेलल में जोड़ते हैं इसी वजह से इनकी जो वैल्यू होती है वो कम हो जाती है, क्योंकि जब भी रजिस्टर को पैरेलल में जोड़ा जाता है उनकी वैल्यू घटती चली जाती है। इसका मतलब जितने ज़्यादा लोड आप अपनी सप्लाई पे चलाओगे, आप लोड बढ़ाते जाओगे, रेजिस्टेंस जो है वो कम होती जाएगी। तो क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा लोड चल रहा है, इसका मतलब सीधी सी बात है इस घर का जो रेजिस्टेंस है वो इसके मुकाबले कम है। तो क्योंकि यहाँ पे कम लोड चल रहा है इसका मतलब इसका जो रेजिस्टेंस होगा वो ज़्यादा होगा। अब क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस ज़्यादा है इसी वजह से यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप भी ज़्यादा होगा, जैसे कि यहाँ पे हुआ था 60 वोल्ट वाले बल्ब के केस में। इसका मतलब इस घर में जो है इस घर के मुकाबले ज़्यादा वोल्टेज आएगा। मतलब इस वाले घर में तो आएगा सिर्फ 50 वोल्ट और इस वाले घर में आएगा 350 वोल्ट। इस 400 वोल्ट में से 50 वोल्ट तो यहाँ गया और यहाँ पे आने लगा 350 वोल्ट, जिसकी वजह से इस घर के जो सारे उपकरण है वो खराब हो जाएंगे। और क्योंकि यहाँ पे कम वोल्टेज आ रहा है इस घर के उपकरण भी खराब हो जाएंगे। तो इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि इन दोनों का जो वोल्टेज है वो इन दोनों के लोड पे डिपेंड करेगा। मतलब अब यहाँ पे 100 वाट चल रहा है तो अगर इसने कुछ और चला दिया, मान लो 100 वोल्ट की कोई और चीज़ चला दी, तो यहाँ पे हो जाएगा 200 वोल्ट। अब यहाँ पे जो वोल्टेज है वो फिर से चेंज होगा, इसके अंदर जो वोल्टेज है वो थोड़ा कम हो जाएगा, मतलब हो सकता है 300 आने लगे और इसके अंदर थोड़ा बढ़ जाएगा। फिर इसने कुछ और चला दिया, फिर इसके अंदर बढ़ जाएगा। मतलब ये दोनों घर अपनी सप्लाई पे कितना लोड चला रहे हैं इस चीज़ पे इन दोनों का वोल्टेज डिपेंड करेगा। तो अगर इन दोनों में बराबर वोल्टेज आना है तो इसको भी बराबर लोड चलाना पड़ेगा। मतलब इसमें 500 वोल्ट चल रहा है तो इसमें भी 500 वोल्ट चलेगा, तब जाके इन दोनों में बराबर वोल्टेज आएगा। कहने का मतलब ये है कि इन दोनों घरों में जैसे जैसे लोड चेंज होगा इन दोनों का वोल्टेज भी चेंज होता रहेगा। और वोल्टेज का बहुत ज़्यादा होना और बहुत कम होना, ये दोनों ही चीज़ें आपके सारे उपकरणों को ख़राब कर सकती है। इसी वजह से कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है।